Hello everyone, welcome back to my channel, myself Ankita. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक सिंपल सा Skin Care Routine share करने वाली हूँ और इस Skin Care Routine में मैं यूज़ करने वाली हूँ Kama Ayurveda के प्रोडक्ट्स। सो फ्रेंड्स, ये आ, मैंने कुछ दिन पहले ये वाला आ, Kama Ayurveda का मैंने ये एक gift box order किया था पर्पल से। इसका हॉल भी मैंने आपके साथ शेयर किया है। To be very honest guys, मैं आपको बताऊं, मैंने आज तक Kama Ayurveda का शायद कोई भी प्रोडक्ट यूज़ नहीं किया एक्सेप्ट रोज़ वाटर के अलावा। रोज़ वाटर मैंने यूज़ किया है, बट इसके अलावा मैंने कोई भी क्रीम या कोई भी स्क्रब या फेस पैक Kama Ayurveda का नहीं यूज़ किया है। सो that's why uh, मैंने सोचा कि आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ इस स्पेशली इस gift box में अवेलेबल सारे ही स्किन केयर जो रेंज इसमें अवेलेबल है वो मैं आपके साथ इसको यूज़ करके आपके साथ शेयर करूँगी कि उसका एक्सपीरियंस मेरा कैसा रहा। सो, uh, चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। और उसके पहले फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगे एंड तक देखने के बाद और आपको लगे कि एक लाइक देना चाहिए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स और बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा। वीडियो अगर हेल्पफुल लगता है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, चलिए बहुत ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, अब वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये इस तरीके का पूरा पैकेट में अंदर रिसीव होता है हमें। और यहाँ पर मैं बात करूँ तो इसमें क्लेंज़र है, साथ ही साथ ये आपका टोनिंग के लिए रोज़ वाटर एंड और दो मिस्ट दिए गए हैं। यहाँ पर आपका ये मृदुल, ये एक छोटा सा पैकेट है, आपको मैं बता देती हूँ। ये इस तरीके का छोटा सा डिब्बा आता है, ये इस तरीके का छोटी सी डिब्बी है, छोटे से छोटा सा बॉक्स है। इसमें आपका है मृदुल सो फ्री फेस क्लिनज़र है ये। और इसके बाद इसी तरीके के छोटे से बॉटल में आता है, छोटे से बॉक्स में आता है ये सुवर्णा हल्दी चंदन ब्राइटनिंग फेस पैक, ओके। और इसके साथ आपको मिलेगा यहाँ पर ट्रीटमेंट्स के लिए दिया गया है ये ऑयल, लाइक ये हेयर आपका हेयर ट्रीटमेंट के लिए भृंगराज ऑयल है आपका, ये ज्वलिनी है जो रीटेक्सचर आपकी स्किन को रिवाइट रिजुविनेट करने के लिए या आपकी जो डार्क सर्कल्स हैं या झाइयाँ हैं उन सबको सही करने के लिए यूज़ कर सकते हैं आप। और ये एक नल्पमादी तैलम है, ये आपकी स्किन ब्राइटनिंग के लिए काम करता है, ओके। तो एक्सेप्ट ऑयल वाली जो रेंज है हम इसको अगर अभी छोड़ दें और उसके बाद मैं ये सारे रेंज को मैं इसको यूज़ करने वाली हूँ। तो सबसे पहला जो हमारा स्टेप है वो है एक ये आपका फेस स्क्रब भी है, इसमें क्लेंजर में आपका फेस स्क्रब दिया गया है। जो सबसे पहला प्रोडक्ट है वो है दिस Kama Ayurveda का Mridul so free face cleanser, okay. तो इसको मैं इस तरीके से खोलूँगी और पैकेजिंग काफ़ी प्यारी सी है, क्यूट सी बॉटल है, छोटा सा बॉक्स है क्यूट सा। पहले हम इसे यूज़ करेंगे, इसे हम थोड़ा सा अपने हैंड्स पे लेंगे।
लाइक मैं इसमें इतना ले रही हूँ जिससे कि मैं अपने फेस को बस वॉश कर सकूँ, ओके। और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। नाउ इसे अपने पूरे फेस पर अप्लाई करेंगे, ओके। I think आप इसमें रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। करंटली मेरे फेस पे कोई मेकअप नहीं था, नॉर्मल फेस था मेरा, एकदम बेयर फेस था, इसमें मेकअप नहीं है। मैंने फेस वॉश भी यूज़ नहीं किया था, मैं डायरेक्ट इसी को ही यूज़ कर रही हूँ अपने फेस पर। सो फ्रेंड्स, आफ्टर क्लेंज़र हमने क्लेंज़र से अपने फेस को अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो है हमारा ये Kama Ayurveda का फेस स्क्रब। इसको मैंने निकाल लिया है। इसमें इस तरीके का जो कुछ इसका टेक्सचर है, जैसा कि आपको दिख रहा है इस टाइप में, ओके। काफ़ी थोड़ा सा मुझे डार्क वो लग रहा है, ज़्यादा थिक लग रहा है, सो that's why मैंने इसमें हल्का सा रोज़ वाटर स्प्रे किया है अपने फेस पे। एंड now मैं इसको अच्छी तरीके से अपने नोज़ एरिया को, बहुत ही माइल्ड स्क्रब है फ्रेंड्स, ये बिल्कुल चुभ नहीं रहा है, काफ़ी अच्छा, बहुत ही माइल्ड से स्क्रब पार्टिकल्स हैं इसमें और बहुत ही ईजीली सूदिंग, कोई स्मेल स्पेशली कोई स्मेल कोई फ्रेगरेंस इसमें से नहीं आ रही है। सो फ्रेंड्स, अब आफ्टर स्क्रब को मैंने अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया है। अब हम तो हमारा नेक्स्ट स्टेप है, ये है Suvarna Haldi Chandan brightening face pack, okay. इतना मैंने इसमें से अमाउंट ले लिया, देंगे ये। सो now ये हमारा पेस्ट बन के इस तरीके से रेडी है। अब हम इसे अपने फेस पर अप्लाई करेंगे। इसे चंदन और हल्दी की स्मेल आ रही है। फ्रेंड्स, ये मैंने पैक यहाँ पर अप्लाई कर लिया है और इसकी जो स्मेल है वो मुझे हल्दी की स्मेल फील कर पा रही हूँ मैं। तो इसमें नेचुरल कोई, जैसे मैंने कहा अपने, मैंने आपको पहले बताया, इसमें किसी तरीके का फ्रेगरेंस नहीं आ रहा है, किसी तरह की खुशबू एक्स्ट्रा आर्टिफिशियल महक नहीं है। नॉर्मल जो आयुर्वेदिक चीज़ों की खुशबू होती है, लाइक मुल्तानी मिट्टी है, हल्दी है, इन सब चीज़ों की स्मेल आ रही है इसमें से। और फ्रेंड्स, ये हमने पैक अप्लाई कर लिया अपने फेस पर। अब हम इसे टेन मिनट्स के लिए छोड़ देंगे। सो फ्रेंड्स, आपको मैं एक छोटे से टिप शेयर करना चाहती हूँ कि जब भी आप होममेड पैक बनाएं, लाइक चाहे वो मुल्तानी मिट्टी का हो, चंदन पाउडर का हो या कोई भी आप यूज़ कर रहे हैं घर पे बना के या कोई भी फेस पैक यूज़ कर रहे हैं तो आप उसका पतला सा लेयर अपने फेस पे लगाइए, बहुत मोटी लेयर मत लगाइए। और इस टाइप के जो पैक होते हैं उनको बहुत ज़्यादा स्किन पे छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। लाइक चंदन या मुल्तानी मिट्टी या जो भी अगर आप अलग से भी लेकर के पैक बना करके लगा रहे हैं तो क्योंकि वो स्किन को ज़्यादा अगर आपने छोड़ दिया तो ये सारा मॉइस्चर खींच लेते हैं आपकी स्किन का। आपके एक्स्ट्रा ऑयली स्किन है तो बात अलग है, अदरवाइज़ नॉर्मल टेन मिनट्स बहुत हैं इस टाइप के नेचुरल जो मास्क होते हैं, फेस पैक होते हैं उनके लिए। सो, आप कोशिश कीजिए कि थिन लेयर लगाइए और इसको जल्दी से, हल्का से जल्दी से सूख जाएगा, उसके बाद आप इसको वॉश ऑफ कर दीजिए। सो, सो मैंने यहाँ पर अपने फेस को वॉश कर लिया है और अब बारी आती है टोनर की। तो यहाँ पर है ये एज अ मिस्ट टोनर की जगह पे दिया गया। वेटिवर लाइक जो हम खस कहते हैं ना, खसखस का शरबत पीते हैं हम ठंड गर्मियों में, ग्रीन कलर का जो होता है खसखस का एक प्लांट होता है, उसे उसका एक्सट्रैक्ट इसमें है, तो वो यहाँ पर एज अ टोनर आपको अवेलेबल कराया गया है। तो ये मैं इसको एज अ टोनर अपने फेस पर स्प्रे करूँगी। सो, यहाँ पर मुझे नाइट क्रीम और डे क्रीम दोनों यहाँ पर अवेलेबल हैं। मैं ना अभी night skin cream night care आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो मैं यहाँ पर नाइट क्रीम अब यूज़ करूँगी। और इसके बाद थोड़ा सा लेना है आपको ये नाइट क्रीम, बस। माइल्ड सी क्रीम है फ्रेंड्स, ज़्यादा ऑयली नहीं है फेस पे और अब्जॉर्ब हो जाती है स्किन पे। इसको मैंने पहले भी यूज़ किया है नॉर्मल नाइट क्रीम की तरह। तो आपको मॉर्निंग तक आपका स्किन बिल्कुल स्मूथ फील होती है। तो इसकी नाइट क्रीम तो मुझे बहुत अच्छी लगी। डे क्रीम में मुझे थोड़ा सा डाउट है, डे क्रीम थोड़ी सी ड्राई है, तो अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसकी डे क्रीम यूज़ कर सकते हैं, बट मेरी ऑयली स्किन नहीं है, मेरा नॉर्मल टू ऑयली है, तो वो फिर मुझे उतनी ज़्यादा सूट नहीं कर रही है। तो that's why मैंने इसकी नाइट क्रीम तो मैं कंसीडर कर सकती हूँ, बट डे क्रीम थोड़ा सा मेरे स्किन के लिए ड्राई है। फ्रेंड्स, ये था मेरा एक छोटा सा Skin Care Routine जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया और कुछ प्रोडक्ट्स Kama Ayurveda के। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Till then, bye bye.